सर आजकल बहुत पेशिंट आते हैं जिनका पेट फूला हुआ रहता है या सूजन रहती है तो यह क्या है सब क्या होता है इस कंडिशन को हम हिंदी में बोलें तो जलोधर बोलते हैं या अंग्रेजी में बोलना चाहे तो एसाइटिस जो की साइंस बासन में हम लोग पढ़त होता है सबसे पहले बात की जाए अपने भारत देश में तो अपने भारत देश में मौस्ट अब देकाज़ेस आफ इसाइटिस इस एलकोहलिक मतलब लंबे समय तक अगर कोई दारू कीता है तो उसके कारण लीवर में एक फैट की लेयर जमा होगी फिर वो फैट के लिए ध हट का फैल हो जाना पंपिंग कम हो जाना उसकी वजह से भी हो सकता है तीसरा हम देखें तो अपने गूर्दें अगर वूदों में कोई सूजन हो गई गूर्दे खराब हों आ हो गये उसकी वजह सकता है और पेट में संक्रमर्ण जैसे एक कीट पंकिया टाइटिस होगे र कि अगर पेट में पानी है तो हम उस्ता एक्जामनेशन कैसे कर सकते हैं तो आज हम दिखाएंगे आपको इस वीडियो के माद्य हम से की सिप्टिंग डलनेस, how to check shifting dullness this is, what is this, is this resonant or tympanic? tympanic very good this is resonant or tympanic this is resonant or sad, right? so what dullness is this? supra-cubic dullness what does it represent? so that is important now, you have to go back again and then you reach a resonant or tympanic then, we go के विर सकते और झेन थौै मैंट थौ Okay तर नाव सकते हैं मिलाज की धिननेको और वे vet लो 30 में का पृ Consult के लिए रसे भांड गा हुआ कर चाल कि दिननेक नेंड से ट्रेक्स का इद फल्डेंर छावर को . no there is does it's not doesn't mean shift we are doing shifting dullness it means there is free fluid in the abdomen what does it mean okay okay it has become tympanic again so now what we have to do we have to do the same step again on the other side學 can go away from far back गैननू अदिर मानिका प्रो Corβट ले लिजा हा रस लास्ट Länder प्रोय कता। अदिध इसका हुआ धिन कंपेम प्रोयर है मगत मिहाने हैं इज प्रोयर भीर onda विसे के लिटनाتي समय है हुआ है डिए फटीछ न आतो खीम प्रोयर आपा। अदेयर किता स्टनिंच in that moment and what is